नमस्कार दोस्तों, मैं अजीत और आप मेरे पेज Ajeet Bharti पे हैं। अभी मैं बात करने जा रहा हूँ स्वीडन में हो रही मतलब फैल रही शांति के ऊपर। शांति प्रिय एक मज़हब है और वो सारे काम इतनी शांति से करता है और पूरे विश्व को जो है शांति की छतरी के नीचे लाना चाहता है। स्वीडन जो है उसके बारे में अगर मैं बताना चाहूँ कि स्वीडन कैसा देश है, स्वीडन, नॉर्वे, फिनलैंड ये सब नॉर्डिक कंट्रीज़ कहलाते हैं और इन देशों में क्राइम का रेट लगभग मतलब टेंडिंग टुवर्ड्स ज़ीरो था। बगल ही में नीदरलैंड्स है और ये तो इन सारी जगहों पे इनफैक्ट यूरोप का वो जो हिस्सा है ऊपर वाला, उसमें क्राइम रेट बहुत ही कम रहा है। उसका कारण ये एक ये भी रहा है कि उधर की पॉपुलेशन जो है ऑलमोस्ट एक तरह से कह सकते हैं कि बाहरी सभ्यताओं से मतलब जैसे यूरोपियंस जो हमेशा औपनिवेशिक प्रवृत्ति से इधर उधर जाते रहते थे, वो वो सब उन, उसमें इन लोगों ने दिमाग ज़्यादा नहीं लगाया, खास करके ये तीन देश जो हैं। और उसके बाद क्या होता है कि सीरिया में एक क्राइसिस होती है। सीरिया में क्राइसिस क्या होती है कि वहाँ जो है यूएस वाला अपना बराक ओबामा जिसको नोबेल शांति पुरस्कार मिला है, तो ओबामा साहब जो है वहाँ पे अपने जो नए नए इक्विपमेंट्स इनके आर्मीज़ को और इन सबको मिलता है, वो सब टेस्ट कर रहे थे। अमेरिका यही करता है और ऐसे लोगों को फिर नोबेल पीस प्राइज़ दे दिया जाता है। खैर, तो सीरिया में क्राइसिस उत्पन्न होती है और वहाँ से एक ख़ास मजहब के लोग जो हैं उसको यूरोप जो है कहता है कि नहीं नहीं वो लोग भी रिफ्यूजी हैं और they are welcome this and that. वहाँ जो है वो लेना शुरू करते हैं रिफ्यूजीज को। इसके बाद क्या होता है कि जिस साल ये सब हो रहा था उसी के अगले साल जर्मनी में न्यू ईयर्स ईव पे इसी ख़ास मजहब के लोगों ने मोलेस्टेशन, रेप और तमाम चीज़ें न्यू ईयर्स ईव पे जो पार्टियां होती हैं नए साल के आगमन की, उसमें इन्होंने खूब हंगामा मचाया। ये जाके आप इंटरनेट पे चेक कर सकते हैं। उसके बाद कुछ लोगों ने कहना शुरू किया कि भाई ये लोग जो आए हैं उधर से, ये लोग ज़्यादा क्रिमिनल माइंडेड हैं और यही लोग इस तरह की गंध जो है उधर से लेके आए हैं। उसके बाद फिर एक लिबरलों की लॉबी उठती है कि नहीं नहीं, दिस इज़ इस्लामोफोबिया. इस्लामोफोबिया हर वो चीज़ है जो एक ख़ास मजहब के लोग जो है जिनको जो, जो बातें पसंद नहीं है और उनके किताबों में तमाम तरह की बातें जो जो लिखी हुई है उसके अगेंस्ट आप जाएंगे, जिसमें से एक है कि काफिर जो है they are fit to be murdered, मतलब वाजिबुल कत्ल है, उनको मार दिया जाए। खैर मसला वो नहीं है, मसला ये है कि भाई स्वीडन में जो है दंगे हो गए। स्वीडन में दंगे क्यों हुए? स्वीडन में दंगे उसी कारण हुए हैं जिस कारण से बैंगलोर में दंगे हुए थे। बैंगलोर में दंगे क्यों हुए थे? किसी ख़ास गजब के शांति प्रिय समुदाय के व्यक्ति ने एक पोस्ट किया था कृष्ण को जो है बलात्कारी और इस तरह की बातें लिखते हुए या देवी देवता के ऊपर जो है कुछ उल्टा सीधा लिखते, तो उसी के जवाब में एक लड़के ने लिखा और उनके जो the one who should not be named type के जो व्यक्ति हैं, उनके ऊपर कमेंट किया कुछ। और कमेंट किया तो न सिर्फ़ उसके चाचा का जो विधायक था उसका घर जला दिया गया, पूरा बेंगलोर जो है तबाह करने की कोशिश हुई शहर को। कई लोग जो है यूएपीए के अंतर्गत जो है धर लिए गए। अब आइए वापस स्वीडन पे। स्वीडन पे क्या हुआ कि वहाँ भी इसी तरह की शायद हुई कि बाइबिल के ऊपर किसी ने कुछ बोला था तो किसी ने जो है उनका जो होली स्क्रिप्चर है उसको जो है जला दिया। अब जला दिया तो इन लोगों को एक मिल, मिलना चाहिए मौका। अब फिर एक पैरेलल में ड्रॉ करना चाहूँगा। हाल ही में हीरू खान का आपने नाम हीर खान का नाम सुना होगा। और हीर खान के साथ ही और भी आपने कई इंस्टेंसेस सुने होंगे जिसमें हिंदू देवी देवताओं को गाली देना, उनका उपहास करना, उनकी अश्लील तस्वीरें बनाना, मीम्स बनाना और भद्दी भद्दी गालियाँ लिखना, ये सारी चीज़ें जो है आम है, ये सारा होता रहा। आपने कभी सुना इन सारे केसेज में कि हिंदुओं ने कहीं दंगा कर दिया? नहीं किया। बजाय इसके कि कोई मुसलमान ख़ास मज़हब का व्यक्ति ऐसी गालियाँ देता रहा, हिंदू कभी नहीं करता है, वो हमेशा लीगल रिकोर्स सीख करता है, उस पर एफआईआर करवा देगा, जैसे कॉमेडियंस है, मुनव्वर फारूकी है और तमाम तरह के लोग हैं। उन सबको जो है, वो वो कहता है कि नहीं, हम जो है भारतीय कानून व्यवस्था में यकीन रखते हैं, हम उससे जाएँगे। लेकिन एक ख़ास मज़हब के लोग हैं जिनको कानून व्यवस्था में विश्वास नहीं है। क्यों? क्योंकि उनके लिए कानून व्यवस्था वो है जो वो मानते हैं। भारतीय संविधान उनके लिए कानून व्यवस्था नहीं है। तब वो क्या करते हैं कि वो दंगों पे उतर आते हैं, सड़कों पे जो है वो आग लगाते हैं, बसों को आग लगा देते हैं, जितना व्हीकल्स आएगा मार काट। आपने देखा है दिल्ली में भी इसी तरह की चीज़ें, स्वीडन में भी वही हुआ। और स्वीडन में जो हो रहा है उसकी पटकथा आपको समझनी पड़ेगी कि जब यूरोप ने अपने दरवाजे खोले इन शरणार्थियों के लिए, सो कॉल शरणार्थी मतलब शरण लेना, मतलब अपने आप में सोचिए कितना अच्छा शब्द है, और जो खास करके शरण देता है, शरणागत की रक्षा करना, मतलब रामायण के टाइम से आप और हम सुनते जाते हैं कि विभीषण जब शरण लेने आए थे या दुश्मन का भी कोई व्यक्ति है जो आता है तो उसकी रक्षा करना राजा का परम कर्तव्य होता है। खैर, तो स्वीडन वालों ने पूरा दिल खोल के कि नहीं, पूरा मतलब वो वन अपमैनशिप उसको बोला जाता है, वो करने की कोशिश कर रहे थे कि जो भी लोग डिमोनाइज करना चाह रहे हैं इन लोगों को जो बेचारे सताए हुए हैं, मारे हुए, ठीक है वो सताए हुए थे, इसमें कोई डाउट नहीं है कि वो युद्ध की जिस विभीषिका को झेल के आ रहे थे, वो पूरा एरिया जो अमेरिका ने तबाह किया वो झेल के आ रहे थे, इसमें कोई डाउट नहीं। बट फंडामेंटल्स क्या है तुम्हारे कि तुम जहां भी जाते हो वहाँ समस्याएँ क्यों आनी शुरू होती है? ये ये शांति का वातावरण क्यों फैलने लगता है वहाँ पे? ये सोचने वाला प्रश्न है। तो वही यहाँ पे हो रहा है कि स्वीडन में पहले एक छोटे से इलाके में इन लोग को लाया गया। उसके बाद अचानक से आपको ये भी पता होना चाहिए, आप जाके सर्च कीजिए कि रेप केसेज में प्री सीरियन रिफ्यूजी स्वीडन का आप नाम भी कभी नहीं सुनेंगे। और सीरियन रिफ्यूजी जो ही वहाँ पहुँचते हैं, खास मज़हब के लोग, आप फिर जाके डेटा देखिए कि Sweden rape capital of the world बन जाता है। पर हंड्रेड थाउज़ेंड पॉपुलेशन जो है, उसमें आप आप बलात्कार की घटनाएँ आप आप गिनने लगेंगे तो आपको पता चलेगा इट इज़ ट्रिमेंडस. अचानक से वो पूरी की पूरी घटनाओं की संख्या में ह्यूज स्पाइक आता है। भारत उस चार्ट में टॉप ट्वेंटी में भी कहीं पर नहीं है और भारत को जो है तमाम तरह का रेप कैपिटल कहा जाता है। खैर, वो बात अलग है। तो स्वीडन में होने लगा ये स्पाइक। आज ये खबर मैंने पढ़ी कि नॉर्वे से, नॉर्वे ने थोड़ी चालाकी की और जब जब इस तरह की चीज़ें उन्होंने देखी तो उन्होंने कहा कि ठीक है, तुम रिफ्यूजी हो, तुम्हें जो है शरण चाहिए, तुम्हें जो है हेल्प चाहिए, मदद की आवश्यकता है, तो हम तुमको अपने यहाँ रखेंगे। इनफैक्ट उधर के कंट्रीज ने ये बाद में इवॉल्व हुआ ये सिस्टम और काफ़ी तेज़ी से जब उन्होंने देखा कि बहुत तेज़ी से स्पाइक कर रहा है क्राइम का रेट, तो उन्होंने एक नियम बना दिया कि हम एक साल तक तुमको या तीन महीने के लिए, छः महीने के लिए ट्रेनिंग देंगे, तुम्हें हम नागरिकता नहीं देंगे, हम तुम्हें ट्रेनिंग देंगे, तुम्हें वोकेशनल ट्रेनिंग देंगे, and then you go and seek job. शरणार्थी का तुम्हें टैग मिल जाएगा, तुमको कहीं नौकरी करनी है वो जाके नौकरी करो, but you are not welcome to stay in this place. और उनके इस डिसीजन के पीछे यही कारण था। और उसके बाद कहा जाता है कि अचानक से 31 परसेंट ड्रॉप आया the moment they adopted this law, और उन्होंने किक आउट करना शुरू कर दिया कि हम we don't want you here, मतलब जिस तरह के काम जो तुम कर रहे हो उस हिसाब से। स्वीडन में भी इनका ये था कि शुरू में ज्यों ही गए तो थोड़ा सा शांतिपूर्ण तरीके से रहना, उसके बाद इन, इनके जो आप आपको आश्चर्य होगा ये जान के कि पेरिस तक में गेटो और स्लम्स बने हुए हैं। आप लोग सोचते हैं ना कि एफिल टावर के सामने फोटो लिया जाएगा। लंदन में, पेरिस में, इटली में, इन सब जगहों पे, रोम की सड़कों पे, रोम की सड़कों पे जो है बैठ के वही हो रहा है जो भारत की सड़कों पे होता है। इलीगली ऑक्यूपाई कर लेना जगह को, अपने राइट्स असर्ट करने लगना कि नहीं भाई हम तो हम तो सताए हुए हैं, माइनॉरिटीज़ हैं, हमको राइट्स मिलने चाहिए। पूरी की पूरी सड़क जो है जाम कर दो। बर्मिंघम के पार्कों में ये सब हो रहा है। उसी तरह स्वीडन में भी ये धीरे धीरे एक्सपैंड करना शुरू हुआ। फिर उन्होंने एक्सक्लूसिव जोन्स जो है वहाँ पे बनाने शुरू किए कि ये वाला जोन जो हमारा माइनॉरिटी वाला है, इधर आप नहीं आ सकते। फिर जो है स्ट्रक्चर्स खड़े हो, होने शुरू हो जाते हैं। उसके बाद ये लोग जो शरणागत हैं, शरणार्थी हैं, जो बाहर से आए हैं और आने में बहुत सारे मतलब ऐसा नहीं है कि दो चार सदियाँ बीत गई या पीढ़ियाँ बीत गई कि तुमको पता नहीं है कि तुम कितनी मजबूरी में आए थे, तुमको किसी ने बसने के लिए जगह, ज़मीन दी, नौकरियाँ दी, और फिर तुम उस पर अपना राइट्स असर्ट करने लगते हो एंड then उसके बाद जो है तुम जो है दंगों पे उतर आते हो। तो वही हुआ यहाँ पे कि ज्यों ही इनकी संख्या थोड़ी बढ़ी और ज्यों ही इन्होंने देखा कि सामने वाला सोसाइटी तो बड़ा सहिष्णु काइंड का है, मतलब जैसा आप इंडिया में देखते हैं कि हिंदुओं के ऊपर कुछ भी कह के आग लगा दो कुछ नहीं होता है, तो इन्होंने वहाँ भी देखा कि स्वीडन के लोग तो बड़े शांत हैं, नॉर्वे के लोग तो बड़े शांत होते हैं, फिनलैंड वाले तो बड़े शांत होते हैं। ये जब उन्होंने देख लिया तब ये अपने राइट्स को असर्ट करने लगते हैं। और राइट्स क्या है यहाँ पे? राइट्स वही है कि हमारा जो कानून है, हमारे जो अपने लीगल बिलीफ सिस्टम्स हैं, वो जो है वही हम मानेंगे। तुम्हारा संविधान, तुम्हारा कॉन्स्टिट्यूशन या जो भी है वो हम नहीं मानने वाले हैं। इसलिए उन्होंने फिर अभी आपने देखा कि एक किताब जला दी, ठीक है, तो कौन सी बड़ी बात हो गई, तुम जाओ वहाँ के लीगल सिस्टम में जाके बोलो कि भाई ये हमारी आस्था का अपमान है, गो एंड सीक रिकोर्स। वो नहीं करते हैं क्योंकि इनको अपनी शक्ति दिखानी होती है कि नहीं हम देखो हम क्या कर सकते हैं, तुम अगर ऐसा करोगे तो हम ऐसा करेंगे, और हाँ हम तुम्हारी हत्या भी कर देंगे। और इनको कोई गिल्टी नहीं होती, ग्लानि नहीं होती। ये हत्या कर देते हैं और बोलते हैं कि हमारे लिए तो ऊपर में सीट और बुकिंग रिजर्व किया हुआ है, शरीर यहीं छोड़ के जाओगे तो ऊपर में वो बहत्तर हूरों का होगा क्या? ये कभी सोचते नहीं है लोग, पता नहीं ऊपर में देह में बम बांध के उड़ा लेते हो, तुम्हारा तो शरीर भी यहाँ नहीं रहता है, कुछ नहीं बचता है, ऊपर जाके करोगे क्या उस उस यंत्र का जिससे तुम बहत्तर हूरों को लेके अट्रैक्टेड हो जाते हो। सोच में दिक्कत है, मतलब पूरा का पूरा एक एक अगर आप आप थोड़ा सा दिमाग लगा के, दिमाग भी नहीं मतलब इनफैक्ट आप सिर्फ चीज़ों को देखे, पैटर्न को आप आइडेंटिफाई करने लगेंगे तो आपको समझ में आने लगेगा कि वाकई में ये लोग चाहते क्या हैं। और ये भी नहीं है कि आप लोग को जैसे मतलब पता ही नहीं है कि ये लोग क्या चाहते हैं। तो अभी आप ट्विटर पे देखिएगा, फेसबुक पे देखिएगा, ट्विटर पे ये ज़्यादा चल रहा है। वहाँ पे क्या चल रहा है, वहाँ पे ये दो चार जो मुसलमान नाम वाले लोग हैं, जो बेचारे जुबैर टाइप के लोग हैं, वो क्या कर रहा है कि दंगे हुए, ये तो सबको दिख रहा है, आ, मतलब सड़कों पे लोग उतरे हुए हैं, आग लगाई जा रही है पेट्रोल के, मतलब सेम हर जगह इनका मोडस ऑपरेंडाई सेम है।
पेट्रोल बम फेंकना, आगजनी करना, जो भी व्हीकल सामने आता है उसको आग लगा देना, डंडा मारना, पत्थरबाजी करना, ये इनका सेट पैटर्न है, कहीं लिखा हुआ है किसी किताब में। यही ये लोग फॉलो करते हैं। ये दिख रहा है सबको। अब ये लोग क्या करने पे फैक्ट चेक कर रहे हैं कि नहीं, ये जो फ़ोटो तुमने शुरू शेयर किया वो तो तीन साल पुरानी फ़ोटो है। ये सब करके ये मतलब क्या साबित करना चाहते हैं कि ठीक है, तीन साल पुरानी अगर फ़ोटो है तो उससे क्या हो जाता है? उससे क्या are you denying the fact that these riots are taking place? वहाँ पे लोग मर सकते हैं, लोग घायल हो रहे हैं, तमाम तरह की बातें। तुम तुम एसर्ट क्या करना चाहते हो? तो फिर पता चलता है कि नहीं, उम्मा वाली बात कि है तो सब एक ही ना। एक दंगे कर रहा है सड़कों पे और दूस, दूसरा उसको बचाने के लिए जो है उतर रहा है, उसके बचाव में उतर चुका है, उसको डिफेंड कर रहा है। उसको डिफेंड भी कैसे कर रहा है कि नहीं, तुम्हारी सोच में कुछ समस्या है, हमारे में समस्या नहीं, उधर दंगा तो नॉर्मल सी चीज़ है, हमारी सोच में किसी भी तरह की समस्या नहीं है, समस्या जो है वो तुम्हारी सोच में है। तुम, तुमने राइट्स का इमेज शेयर करने में जल्दीबाजी क्यों की, असली वाला राइट्स का क्यों नहीं दिखाया? और ये कहने के चक्कर में ये लोग अचानक से ये भूल जाते हैं कि फैक्ट तो ये है कि दंगे तो हुए हैं, ऐसा तो है नहीं कि दंगे हुए ही नहीं और किसी ने जो है नकली फ़ोटो ला के और अक्यूज़ कर रहा है एक एक रिलीजन को, एक मज़हब को कि देखो देखो इन लोगों ने दंगे किए। ये अभी एक डेवलपिंग स्टोरी है और इस पर और भी कुछ आएगा तो मैं आप तक लाने की कोशिश करूँगा। तब तक जुड़े रहिए। बहुत बहुत आभार आपका इस पेज के लिए। नमस्कार।